Microwave एक ऐसा किचन अप्लायंस होता है जो आपके खाने को बहुत ही जल्दी प्रिपेयर कर देता है एंड इसके लिए आपको कोई अलग से रेसिपी वगैरह सीखने की जरूरत नहीं पड़ती। आजकल के microwave में आपको ऑटो कुक फीचर मिलता है, मतलब आप अपना खाना microwave के अंदर रख दो एंड ऑटोमेटिकली आपका खाना बन के प्रिपेयर हो जाएगा। लेकिन आजकल के टाइम में ना microwave को खरीदना, अच्छे microwave को खरीदना अंधेरे में सुई को ढूंढने के बराबर है, क्योंकि आज के टाइम में मार्केट में आपको बहुत सारी ब्रांड्स के microwave मिल जाएंगे एंड अलग-अलग मॉडल्स अवेलेबल मिल जाएंगे। Microwave में भी अलग-अलग तरीके के माइक्रोवेव्स होते हैं, कुछ होते हैं सोलो माइक्रोवेव्स, कुछ होते हैं Convection microwave. तो कई बार हम लोग गलती कर लेते हैं, तो हम सामने वाले डीलर की सुन के अपने लिए microwave परचेज कर लेते हैं, या कई बार हमने ऑनलाइन कोई भी प्रोडक्ट देखा है, कोई भी रैंडम वीडियो देखी, हमें पसंद आया और हमने परचेज कर लिया, लेकिन हमारी रिक्वायरमेंट थी दूसरे प्रोडक्ट की, तो वहां पर जो है टोटल पैसे का जो है बहुत ही ज्यादा नुकसान हो जाता है। तो इस चीज से बचने के लिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको microwave के बारे में ए टू जेड सारी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं एंड साथ साथ में वीडियो के एंड में हम आप लोगों को इंडिया में आने वाले सबसे बेहतरीन microwave ovens के बारे में भी बताने वाले हैं। इन सभी चीजों को शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देता हूं। Microwave जो आते हैं बेसिकली दो तरीके के आते हैं, एक तो होता है सोलो microwave, एक होता है Convection microwave. अब इन दोनों में फर्क क्या होता है? जो बेसिकली सोलो microwave होता है ना, वो बेसिक लेवल का microwave होता है, लेकिन सोलो microwave में ना हम लोग ग्रिल या बेक नहीं कर सकते अपने खाने को। एंड सोलो microwave ovens में इतने ज्यादा कुछ खास फीचर्स भी नहीं होते हैं जो हमारे लिए यूजफुल हो। वहीं पर बात करें Convection microwave की, तो Convection microwave में आप ए टू जेड सारे काम कर सकते हो, जितने भी काम पॉसिबल है microwave के लिए। बेसिकली ना Convection microwave में एक जो है फैन होता है और एक हीटिंग रोड होती है, तो उस हीटिंग रोड की वजह से और उस फैन की वजह से यूनिफॉर्मली हीट डिस्ट्रीब्यूट होती है और आपका खाना चारों तरफ से प्रॉपरली बेक हो जाता है। Convection microwave में आप रीहीट भी कर सकते हो, डिफ्रोस्ट भी कर सकते हो, ग्रिल भी कर सकते हो, बेक भी कर सकते हो, इवन अपने खाने को कुक भी कर सकते हो। Convection microwave are ideal for grilling and baking, plus इसमें आप सोलो microwave वाले भी सारे काम कर सकते हो। आजकल Convection microwave में ना आप लोगों को अलग-अलग फीचर्स मिल जाते हैं। उनमें आपको ऑटो प्रीसेट मेन्यू मिल जाती है, जिसकी वजह से आपका जिस भी तरीके का खाना हो, you will just have to press a button और आपका खाना कुछ ही देर में कंप्लीटली रेडी होकर मिल जाएगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा microwave oven खरीदना है। अगर आप लोगों का काम ज्यादा नहीं है, आपको बेसिक काम है, खाने को रीहीट या नॉर्मल कुक वगैरह करना है, तो आप लोग सोलो microwave परचेज कर सकते हो। और अगर आपको ऑल इन वन चाहिए, सारे काम ग्रिल हो, बेक हो, रोस्ट हो, टोस्ट हो, कुछ भी करना हो, तो फिर आप लोगों को Convection microwave oven यहाँ पर कंसिडर करना चाहिए। तो ये तो टाइप की बात थी। अब बात करेंगे कि आप लोगों को अपने घर के लिए जब भी microwave लेना हो उस microwave oven को लेने से पहले आप लोगों को किन किन चीजों का ध्यान रखना जरूरी है, और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। लेकिन इससे पहले दोस्तों मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूं। नमस्कार, मेरा नाम है प्रशांत चौधरी, आप देख रहे हैं अपना खुद का channel product Bazaar. Let's dive into the video. Buying guide से पहले ना एक और छोटी सी बात मैं आप लोगों को बता देता हूं जो आजकल के मार्केट में बहुत बड़ा गिमिक बन चुका है। आप लोगों ने सुना होगा चाइल्ड लॉक फीचर, और ये चाइल्ड लॉक फीचर आप लोगों को microwave oven में भी मिल जाएगा। लेकिन let me tell you guys, कोई भी 3-4 साल का बच्चा इजीली चाइल्ड लॉक फीचर होने के बावजूद आपके microwave oven को इजीली खोल सकता है। तो यहां पर आप लोगों को यह ध्यान रखना है कि बच्चों को microwave oven से दूर रखें। तो अब बात करें Buying Guide की, तो microwave में ना कुछ चीजें ऐसी होती है जो बहुत ही ध्यान से आप लोगों को देखनी चाहिए। सबसे पहली बात होती है capacity. Capacity is really important. अगर आप लोगों की बड़ी फैमिली है तो आपको लार्जर कैपेसिटी चाहिए, छोटी फैमिली है तो स्मॉलर कैपेसिटी आपकी चल जाएगी। बेसिकली अगर आपके घर में 2 से 3 मेंबर है ना, तो आप लोग एटलीस्ट मान के चलिए 23 लीटर का आप Solo Microwave Oven कंसिडर कर सकते हैं और 28 लीटर का आप Convection microwave कंसिडर कर सकते हैं। मैं आपको अगर पर्सनल एडवाइस दूं तो मैं यही बोलूंगा कि एटलीस्ट आप 25, 26, 27, 28 लीटर का तो है जो microwave खरीदिए खरीदिए, क्योंकि कई बार घर पे गेस्ट भी आ जाते हैं तो इस चीज की रिक्वायरमेंट ज्यादा पड़ जाती है। बेसिकली 23 लीटर और 28 लीटर कैपेसिटी में ना आप लोगों को मैक्सिमम 2000 रुपए का फर्क मिलेगा। तो 2000 रुपए का फर्क यहाँ पर वर्थ it है। अगर आप 2000 रुपए ज्यादा लगा के थोड़ी सी लार्जर कैपेसिटी ले लेते हो तो वो बहुत ही ज्यादा बेटर रहेगी। अब सेकंड चीज आती है microwave में ध्यान रखने वाली, पावर। जितनी अच्छी पावर उसमें होगी उतना ही जल्दी खाना आपका प्रिपेयर करेगा। मतलब आप लोग तो ये मान के चलिए कि कोई भी microwave हो एटलीस्ट उसमें 800 वोट का पावर होना ही होना चाहिए। इससे ज्यादा हो तो well and good, but at least 800 watt का microwave oven आप लोगों को अपने घर के लिए कंसिडर करना है। इसके अलावा नेक्स्ट जो फीचर आता है ना भाई, जो आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए, वो होता है प्री हीट फीचर। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस फीचर को हम कब यूज करते हैं? खाने को बनाने से पहले, प्रिपेयर करने से पहले हम उसको प्री हीट करते हैं, ताकि प्री हीट करने के बाद में जब खाना प्रॉपर बन के रेडी हो तो वो क्रिस्पी एंड क्रंची हो। अगर प्री हीट फीचर नहीं होता है तो आपका खाना जो है थोड़ा सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगा और वो टेस्ट वाइज उतना बेटर नहीं रहेगा। इसके अलावा microwave में ना आजकल बहुत सारे एडवांस फीचर आने लग गए हैं जिनका आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि मान के चलिए आप लोगों को ये देखना चाहिए कि भाई उसमें ऑटो प्रीसेट मेन्यू है या नहीं है। इसके अलावा ऑटो शट ऑफ ऑप्शन आप लोगों को मिलता है नहीं मिलता है। कीप वार्म फीचर भी आजकल आने लग गया है, मतलब आपके खाने को गर्म रखेगा, ठंडा नहीं होने देगा, एक नॉर्मल टेम्परेचर पे गर्म रखेगा, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, खास करके जब भी घर में गेस्ट आने वाले होते हैं और हम खाने को पहले प्रिपेयर करके रख लेते हैं। तो ये चीज भी आप लोगों को यहाँ पर कंसिडर करनी है। नेक्स्ट पॉइंट होने वाला है भाई यहाँ पर एक्सेसरीज। हमें अपने microwave में जितनी ज्यादा एक्सेसरीज मिल जाए उतनी ज्यादा अच्छी बात है ना भाई, उतना ही ज्यादा हमारे काम आएगी। तो ये चीज भी आप लोगों को यहाँ पर कंसिडर करनी है। वैसे नॉर्मली आप लोगों को ना बेकिंग पैन या डिटेचेबल क्रम ट्रे या रोटेसरी जैसे अलग-अलग एक्सेसरीज microwave oven के साथ में मिल जाती है। नेक्स्ट और जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है ना, वो आता है warranty and after sale service. अब एक सीधी सी बात है कि वारंटी हमें जिस प्रोडक्ट पे जितनी ज्यादा मिल जाए हमारे लिए उतना ही ज्यादा बेटर है। एंड साथ साथ में आप लोगों को यह भी ध्यान में रखना है कि जो भी आप microwave oven लो, जिस भी ब्रांड का लो, उसकी सर्विस आपके एरिया में इजीली अवेलेबल हो। एंड ऑल्सो मेक श्योर कि अगर आप लोगों को एक्सटेंडेड वारंटी प्लान मिल रही है ना 200-400 रुपए एक्स्ट्रा लगा के, तो उस चीज में आप लोगों को सोचना नहीं है, एक्सटेंडेड प्लान ले लेना है ताकि लॉन्ग टर्म के लिए आपकी वारंटी कवर हो जाए। एक और चीज वारंटी में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो होता है मैग्नेट्रॉन। बेसिकली जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है ना एक microwave oven का, वो होता है मैग्नेट्रॉन। तो यहां पर आप लोगों को देखना है कि एटलीस्ट 3 से 4 साल या 5 साल की वारंटी आप लोगों को आपके microwave के मैग्नेट्रॉन पे मिल जाए, इस चीज का खास करके ध्यान रखना है। एंड इसके अलावा last but not the least वो होती है बिल्ड क्वालिटी। तो बिल्ड क्वालिटी प्रोडक्ट की जितनी ज्यादा बेटर हो उतना ही ज्यादा ड्यूरेबल वो प्रोडक्ट हो जाता है। खैर इनमें से किसी चीज की भी चिंता करने की दोस्तों आप लोगों को जरूरत नहीं है, क्योंकि अब इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इंडिया में आने वाले सबसे बेहतरीन Solo Microwave Oven भी और Convection Microwave Oven भी। दोस्तों अगर आप लोग अपने इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो आप इन सभी microwave ovens को नीचे दिए गए लिंक पे से क्लिक करके परचेज कर सकते हैं, क्योंकि ये चैनल आप लोगों की वजह से ही है और आप लोगों के लिए ही है। और अगर आप लोग हमारे दिए गए लिंक से परचेज करते हो तो इस चैनल को काफी ज्यादा सपोर्ट मिलती है, जिससे इस तरीके की वीडियोस आने में काफी ज्यादा हेल्प हो पाती है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इंडिया में आने वाले best microwave oven से। सबसे पहले बात करते हैं Solo Microwave Ovens की। तो यहाँ पर जो हमने Solo Microwave Oven लिया है ना भाई, ये लिया है सैमसंग की तरफ से आने वाला 23 litre solo microwave oven. Samsung brand है तो आप लोगों को एक चीज तो पता है कि यहाँ पर आपको आफ्टर सेल सर्विस की दिक्कत नहीं आएगी एंड प्रोडक्ट बहुत ही ज्यादा शानदार मिलने वाला है। बेसिकली ये microwave oven आप लोगों को 23 लीटर की कैपेसिटी में मिलता है और, और बात करें इसकी पावर की तो 800 वोट की पावर आप लोगों को इस microwave oven में मिल जाएगी। स्टेनलेस स्टील बॉडी के साथ में आता है, मतलब जो ड्यूरेबिलिटी है वो भी काफी बढ़िया होने वाली है इस ओवन की। और इसमें आप लोगों को ऑटो कुकिंग मेन्यू भी मिल जाता है और 8 कुकिंग प्रोग्राम्स भी मिल जाते हैं अलग-अलग तरीके के फूड को रेडी करने के लिए। और इसमें ना आप लोगों को सिरेमिक कोटेड कैविटी मिलती है जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है इंटीरियर के लिए, क्योंकि इंटीरियर में बेसिकली हम खाने को गर्म करते रहते हैं और कई बार वो गिर भी जाता है, तो इस चीज की वजह से काफी ड्यूरेबल तो होता ही है, इजी टू क्लीन भी आप लोगों का Solo Microwave Oven हो जाता है। इसके अलावा आपको इसमें मोटराइज रोटेसरी भी मिल जाएगी और टाइमर फीचर भी मिल जाता है। और साथ साथ में दोस्तों आपको इसमें इको मोड भी मिलता है, जिसकी वजह से आप लोगों की काफी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी सेव हो पाएगी। बात करें वारंटी की तो सैमसंग इस microwave oven पे, Solo Microwave Oven पे आपको 1 साल की वारंटी देता है। एक ही साल की वारंटी आप लोगों को देगा इसके मैग्नेट्रॉन पे। और जो मैंने सिरेमिक एनामल कैविटी के बारे में आप लोगों को बताया उस पे आप लोगों को मिलती है 10 साल की वारंटी।
ओवरऑल काफी प्यारा ये प्रोडक्ट होने वाला है दोस्तों। आज की डेट में अराउंड सिक्स थाउजेंड रुपीज इसका प्राइस है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा होता रहता है, but one of the best solo microwave oven India में एज ऑफ now ये होने वाला है। इसका बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं दूसरे Solo Microwave Oven की, और ये आता है भाई गोदरेज की तरफ से आने वाला 25 लीटर की कैपेसिटी में Solo Microwave Oven. अब भाई ये microwave oven ना बहुत ही ज्यादा खास है और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि आपके खाने को बहुत ही जल्दी प्रिपेयर कर देगा। Solo Microwave Oven ये होने वाला है, बट 25 लीटर की कैपेसिटी में आप लोगों को मिलेगा, जो मैं आप लोगों को पर्सनली प्रीफर करूंगा। गोदरेज ब्रांड है तो सर्विस आपको ओवरऑल इंडिया में कहीं भी मिल जाएगी। एंड इसमें आपको 1250 वोट की पावर मिलती है, मतलब जो आप लोग खाना प्रिपेयर करोगे वो भी काफी जल्दी से रेडी हो जाएगा। इसके अलावा स्टेनलेस स्टील बॉडी के साथ में आपको लोगों को ये microwave oven मिलता है, मतलब काफी ज्यादा ड्यूरेबल होने वाला है। एंड इसमें आपको मल्टी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम मिल जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो हीट होती है आपके ओवन के अंदर वो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो पाती है, इवनली आपका खाना बेक हो पाता है। इसके अलावा ऑटो कुकिंग मेन्यू का फीचर मिल जाएगा आपको, मोटराइज रोटेसरी फीचर भी मिल जाएगा और टाइमर भी आप लोग इसमें सेट कर सकते हैं। बात करें अलग फीचर की तो इनमें आप रीहीटिंग, डिफ्रोस्टिंग या कुकिंग इजीली कर सकते हो। और बात करें वारंटी की तो बहुत ही प्यारा वारंटी कवरेज आप लोगों को इस प्रोडक्ट पे मिलता है। गोदरेज इस Solo Microwave Oven पे आपको एक साल की वारंटी देता है और इसके मैग्नेट्रॉन पे आपको तीन साल की वारंटी देता है। इतना शानदार microwave oven होने के बावजूद आज की डेट में आप लोग इस प्रोडक्ट को अराउंड सेवन थाउजेंड रुपीज में इजीली परचेज कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट आपके घर के लिए रहने वाला है Solo Microwave Oven. लिंक इसका भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये तो थे भाई Solo Microwave Ovens जिनको आप आंख बंद करके कंसिडर कर सकते हो। लेकिन अब बात करते हैं इंडिया में आने वाले बेस्ट Convection Microwave Ovens के बारे में। तो यहां पर भाई सबसे पहला आता है पैनासोनिक की तरफ से आने वाला 27 लीटर Convection Microwave Oven. ये बेसिकली एक बहुत ही प्यारा microwave oven आप लोगों के लिए होने वाला है 27 लीटर कैपेसिटी में। अब पैनासोनिक की तरफ से आता है तो ब्रांड की आपको सर्विस भी हर जगह मिल जाएगी और प्रोडक्ट भी काफी ज्यादा ड्यूरेबल है। साथ साथ में इसका जो डिजाइन है ना वो काफी कॉम्पैक्ट है, किचन में किसी भी जगह आप इजीली इसको प्लेस कर सकते हो। खास बात यह है कि दोस्तों ड्यूरेबिलिटी में इसमें आपको स्टेनलेस स्टील बॉडी मिलती है, मतलब आगे को चल के भी ड्यूरेबिलिटी में तो आपको कोई इशू नहीं आने वाला है। साथ साथ में इसमें आपको 101 ऑटो प्रीसेट मेन्यू मिल जाएंगे, मतलब अगर आप कोई भी खाना रखोगे जस्ट आप लोगों को सिलेक्ट करना है एंड आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, ऑटोमेटिकली आपका खाना बनके रेडी हो जाएगा। बेसिकली बात करें फीचर्स की तो इसमें आप रीहीट भी कर सकते हो, डिफ्रोस्ट भी कर सकते हो, ग्रिल भी कर सकते हो, रोस्ट भी कर सकते हो, बेक भी कर सकते हो एंड इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें इस microwave oven से कर सकते हो। इसमें मुझे एक चीज बहुत अच्छी लगी कि इसमें मिलता है अपने को मैजिक ग्रिल फीचर, जिसकी वजह से जो उसकी ग्रिल रहती है उसमें से टू वे हीटिंग निकलती है, ऊपर से भी नीचे से भी। मतलब आप लोगों का खाना as compare to other microwave ovens इसमें ज्यादा जल्दी और ज्यादा अच्छे से रेडी हो जाएगा।
और यही नहीं, टच कीपैड कंट्रोल भी आप लोगों को मिल जाएगा। मोटराइज रोटेसरी के साथ साथ में टाइमर फीचर भी आप लोगों को मिल जाएगा। टाइम सेट करके आप इसमें अपना खाना रख सकते हो। और इसके साथ में दोस्तों आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा आइटम्स भी मिल जाएंगे, जैसे high low rack, glass tray, user manual, roller ring और वारंटी कार्ड तो हर प्रोडक्ट में आता ही है। अब वारंटी की बात करें तो इस पैनासोनिक के microwave पे आपको एक साल की वारंटी मिलती है, लेकिन जो उसका मैग्नेट्रॉन है ना भाई, उस पे आप लोगों को चार साल की वारंटी मिलती है और इसी वजह से ये प्रोडक्ट हमने यहाँ पर रखा है। ये Microwave oven आज की डेट में आपको ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज के आसपास मिल जाएगा, सौ दो सौ रुपए कम ज्यादा। बट इस रेंज के अंदर ना सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट दोस्तों ये आप लोगों के लिए हो सकता है। इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अब बढ़ते हैं नेक्स्ट Microwave Oven की तरफ, जो कि आता है भाई IFB की तरफ से आने वाला 30 लीटर का Microwave Oven. अब IFB के भी अप्लायंसेस बहुत अच्छे होते हैं और इसमें खास बात यह है कि आप लोगों को 30 लीटर कैपेसिटी में मिलता है। तो इतनी कैपेसिटी हमें चाहिए ही चाहिए, जो कि मतलब एटलीस्ट आप लोगों को कंसिडर करना चाहिए 28 टू 30 लीटर। लेकिन 30 लीटर की कैपेसिटी के अंदर इसमें आप लोगों को मिलता है 800 वोट की पावर, जो कि इनफ होती है और जिसकी वजह से आपका खाना प्रॉपरली टाइम के हिसाब से बन के रेडी हो जाएगा। और साथ साथ में 101 ऑटो कुक प्रीसेट मेन्यू भी आप लोगों को मिल जाएगी। किसी भी तरीके का खाना हो, you will just have to click once and your food will be completely ready. And एक और जो खास बात मुझे इसमें लगी वो ये है कि इसमें आपको steam clean and deodoriser feature मिल जाता है। मतलब जो अंदर का पोर्शन होता है उसको क्लीन करना काफी ज्यादा इजी रह जाता है। प्लस जो डिओडराइजर होता है जिसकी वजह से जो फॉल स्मेल्स होती है, गंदी स्मेल्स वगैरह होती है खाने की, वो भी आपके Microwave Oven में सस्टेन नहीं करती है। This is very important point. Motorise rotisserie के साथ में टाइमर फीचर्स भी आप लोगों को मिल जाता है। और बात करें एक्स्ट्रा एड ऑन फीचर्स की, तो वही आप इसमें खाने को रीहीट भी कर सकते हो, ग्रिल कर सकते हो, बेक कर सकते हो, कुक कर सकते हो, रोस्ट कर सकते हो, डिफ्रोस्ट कर सकते हो एंड जो भी और कुछ microwave में होता हो वो सभी आप इस Microwave Oven से कर सकते हो। बात करें कुछ एक्स्ट्रा आइटम्स की जो हमें मिलते हैं इस Microwave Oven के साथ साथ में, तो वो होने वाला है एक ग्रिल स्टैंड, एक plastic container, दो bowls and auto cook book भी आप लोगों को इस Microwave Oven के साथ में मिल जाएगी। अब वारंटी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है दोस्तों इस प्रोडक्ट पे। एक साल की वारंटी तो आपको इस Microwave Oven पे मिल जाएगी और तीन साल की वारंटी आपको इसके मैग्नेट्रॉन पे मिल जाएगी। लेकिन यहां पर आपको IFB promise करता है six years of spare part support, तो मतलब स्पेयर पार्ट्स भी आपको काफी इजीली अवेलेबल हो जाएंगे इस प्रोडक्ट में। दोस्तों ये बहुत ही शानदार Convection Microwave Oven आपके घर के लिए, आपके किचन के लिए हो सकता है और आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। प्राइस की बात करें तो आज की डेट में इसका प्राइस अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज है, but yes one of the best product in this segment हो सकता है ये आप लोगों के लिए।
इसका भी बेस्ट बाय लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ और मेरा one of the most favourite product की तरफ, जो कि होने वाला है दोस्तों एलजी की तरफ से आने वाला 32 लीटर Convection microwave oven. ये भाई बहुत ही ज्यादा कमाल का microwave oven होने वाला है दोस्तों। इसमें बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाएंगे जो कि मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। सबसे पहली बात तो ये कि आप लोगों को 32 लीटर कैपेसिटी में मिल जाता है, मतलब बड़ी फैमिली हो तो भी ये आपके लिए परफेक्टली काम करने वाला है। दूसरी चीज ये है कि इसमें आपको मिलती है 2500 वोट की पावर, मतलब कितना भी आप इसमें खाना बना लो झट से बन के रेडी हो जाएगा और किसी भी तरीके के खाने को इजीली इसमें आपको कर सकते हो। एलजी ब्रांड है दोस्तों, आप किसी गांव में भी चले जाओगे तो आपको वहां पर भी इसकी सर्विस नेटवर्क इजीली मिल जाएगा आपके आसपास में, एंड स्पेयर पार्ट सपोर्ट भी आपको काफी आसानी से ओवरऑल इंडिया मिलने वाली है। ड्यूरेबल भी काफी ज्यादा है दोस्तों, एबीएस ड्यूरेबल बॉडी आप लोगों को इस microwave oven में मिल जाती है। साथ साथ में इसमें आपको रोटेटरी नॉब कंट्रोल भी मिल जाती है। एंड इसमें ना आप लोगों को चारकोल लाइटिंग हीटर मिल जाता है, जिसके दो फायदे हैं। सबसे पहला फायदा तो यह है कि चारकोल के होने की वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही ज्यादा कम कंज्यूम करता है। एंड दूसरी चीज ये कि इस चारकोल एलिमेंट की वजह से ना आपके खाने का टेस्ट बहुत ही ज्यादा अच्छा आता है as compare to other microwave ovens. And interesting बात यह है दोस्तों, इसमें आप लोगों को मिलती है 301 ऑटो कुक प्रीसेट मेन्यू, 301 आइटम का ऑटो कुक प्रीसेट मेन्यू मिलती है। मतलब आप लोगों को कोई भी फूड बनाना हो, कैसा भी फूड बनाना हो, इसमें उसके जो है मेन्यू ऑलरेडी सेट है, रिक्वायरमेंट सेट है, आप लोगों को जस्ट एक क्लिक करना है and your food will be completely ready. और इसी के साथ साथ में आपको इसमें सेल्फ क्लीनिंग फीचर भी मिल जाता है, जिसकी वजह से इसको साफ करना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाता है। टाइमर भी आपको इसमें मिल जाएगा। और जो microwave oven से, एक अच्छे Convection microwave oven से आप लोगों को करना चाहिए, वो सभी काम आप इस microwave oven से कर सकते हो। एंड बात करें वारंटी की दोस्तों, तो बहुत ही शानदार वारंटी मिलती है आपको इस प्रोडक्ट में। एलजी की तरफ से एक साल की वारंटी इस Convection microwave oven पे आप लोगों को मिलती है। चार साल की वारंटी आपको इसके मैग्नेट्रॉन पे मिलती है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है microwave. और दस साल की वारंटी आपको इसके चारकोल हीटिंग एलिमेंट पे मिल जाती है दोस्तों। मतलब ओवरऑल बहुत ही शानदार वारंटी कवरेज इस प्रोडक्ट के साथ में आप लोगों को मिल रहा है। और आज की डेट में आपको अराउंड सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज का ये microwave oven मिलने वाला है। इसको दोस्तों आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो, मतलब बेस्ट टू बेस्ट प्रोडक्ट आप इस microwave oven को मान सकते हो। इवन जो मैंने आप लोगों को जितने भी प्रोडक्ट शेयर करे हैं ना, उनमें से आप किसी को भी परचेज कर सकते हो। ये वे प्रोडक्ट्स हैं जो इंडिया में आने वाले सबसे बेहतरीन प्रोडक्ट है एज ऑफ now. बाकी अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपका बजट क्या है, उसके अकॉर्डिंग आप इनमें से किसी भी प्रोडक्ट को कंसिडर कर सकते हो। हर एक प्रोडक्ट के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से जाके इनका प्राइस भी चेकआउट कर सकते हो एंड इनको परचेज भी कर सकते हो।
I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, एटलीस्ट हेल्पफुल लगी होगी, कुछ नई चीज आप लोगों को सीखने को मिली होगी। अगर जेन्युइनली लगी हो तो अपनी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आप ही लोगों के लिए हम इस तरीके की वीडियोस लेके आते रहते हैं और आप लोगों का एक सब्सक्रिप्शन हमें बहुत सारी मोटिवेशन देता है। अभी भी कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो ये आप ही लोगों का चैनल है, feel free to comment down below. मिलते हैं इसी तरीके किसी और वीडियो में। See you in the next video. Thanks for watching. Prashant Chaudhary.